फ्रेंड नमस्कार, मैं स्मिता आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल EDUClasses एक कदम सबके साथ में। फ्रेंड जैसा आप सभी को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से नेट जेआरएफ की प्रिपरेशन कर रहे हैं। साथ ही जो GIC और जीडीसी की वैकेंसी आई हुई हैं उनके लिए हम जीके जीएस और करेंट अफेयर प्रिपेयर कर रहे हैं इस चैनल के माध्यम से। आप सभी कई बार कमेंट किया है या मैसेज किया है, व्हाट्सएप पे भी बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज कर रहे हैं कि मैम हम कौन सी बुक जो है फॉलो करें। तो फ्रेंड मैं यहाँ पे आप सभी को आ, बहुत सारा सर्च करके उसके बाद में, और मैंने खुद देखा है कि जो आपके क्वेश्चन बने हैं प्रीवियस ईयर में, तो वो कौन सी बुक हैं जिनसे ये क्वेश्चन आपके सेट होते हैं और अधिकतर जो कैंडिडेट सफल होते हैं तो वो किन बुक्स को फॉलो करते हैं। तो वही बुक लिस्ट जो है इसमें मैं बताने वाली हूँ। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ी जानकारी आपको और देना चाहूँगी। फ्रेंड ये हमारा जो है UPPSC GIC lecturer के लिए प्री एग्ज़ाम के लिए जो हमारा ग्रुप है, यहाँ पे आपको डेली क्विज कराई जाती है और यहीं पे आपको होमवर्क दिया जाता है जो भी ऑथेंटिक बुक है। जैसे जो लिस्ट मैं बताने जा रही हूँ वो ऑथेंटिक बुक की लिस्ट है। बाकी अगर आप बुक नहीं ले सकते हैं, आपके पास ऐसी कोई समस्या है, तो आप घर बैठकर हमारे साथ जुड़कर तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं इस तरीके से ये बुक्स का पेज देती हूँ, जिनसे आपको पूरा तो पढ़ना नहीं है, उनमें कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिनके मैं नोट्स बनाने को बोलती हूँ और नोट्स बना के आपको देती हूँ इस तरीके से, जैसे ये बना है। ठीक है, ऐसे नोट्स मैं यहाँ पे प्रोवाइड कराती हूँ जिनसे सभी अभ्यर्थी जो है तैयारी कर रहे हैं। और उसके बाद में नाइट में हमारा क्विज होती है। ठीक है, क्विज तैयार की जाती है जिसमें इस टाइप से क्वेश्चन दिए जाते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ से, और इस क्विज को करने के बाद इसका रिवीजन होता है। ठीक है, GIC और जीडीसी के लिए। ठीक है, उसके बाद में हम इस तरीके से सिलेक्टेड जो नोट्स हैं वो ये शॉर्ट में आपको देते हैं, जिनसे क्या होता है कि आपको पढ़ने में आसानी होती है और समझने में आसानी होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितनी महत्वपूर्ण सारी चीज़ें हैं। और यही आप जब भी एग्ज़ाम देने जाइएगा, ठीक है, तो जब 40 क्वेश्चन आपको जीके जीएस को देखने को मिले तो आप समझ जाएंगे कि वाकई में मैम ने हमें जो बताया था उसी से क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्योंकि जो क्वेश्चन बनते हैं उनका पैटर्न समझना होता है, उनका उनके टाइप समझने होते हैं। एक सही रणनीति के माध्यम से हम एग्ज़ाम को क्वालिफाई करते हैं। और GIC और जीडीसी कोई छोटा एग्ज़ाम है नहीं, वो आपका यूपीपीएससी कंडक्ट करेगा, तो हमें उसी लेवल को लेकर चलना है। और आप लोगों के पास इतना समय भी नहीं होगा कि आप पूरी बुक्स जो है खंगाल पाएँ। ठीक है, तो हम आपको ये इस तरीके से शॉर्ट में कुछ नोट्स देते हैं, इस तरीके से प्रोवाइड कराते हैं। तो आप देख सकते हैं कि केरोटिन एक प्रोटीन है, केरोटिन क्या है आपसे पूछा जाए, प्रोटीन है।
आपके जो बाल हैं, नाखून हैं, जानवर के खुर हैं, तो ये सभी जो है कैरोटीन से बने होते हैं। गाय का दूध जो होता है वो पीला किस लिए होता है, तो कैरोटीन से होता है। तो इस तरीके से शॉर्ट जो है चीज़ें हम यहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। और इस तरीके से जो है आपका रिजल्ट भी आपको पता चलता है। जैसे इतने अभ्यर्थी जो हमारे हैं उन्होंने यहाँ पे अपना रिजल्ट देखा है कि हमने कितना अच्छा किया, इसका रिवीजन किया, और इस तरीके से आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जाएंगे करेंट अफेयर के, क्योंकि करेंट अफेयर भी बहुत महत्व ज़रूरी है, मतलब आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो मैं इसलिए यहाँ पे बता रही हूँ कि अगर आप कोई ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं डिस्कशन के लिए, जैसे हमारे यहाँ पे देख सकते हैं कि अभ्यर्थी जो है अपने आपस में डिस्कशन भी कर लेते हैं, एक दूसरे से क्वेश्चन बता पूछ लेते हैं, है ना। तो यहाँ आप देखेंगे कि इस, इस तरीके से जो है क्वेश्चन बनते हैं और किस तरीके से स्टूडेंट पढ़ाई करते हैं आपस में। तो अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं, आपको लग रहा है कि आपकी तैयारी नहीं हो पा रही है और आप GIC और GDC में सिलेक्शन लेना ही चाहते हैं, ठीक है, तो 40 जो क्वेश्चन है उसकी तैयारी हम आपको यहाँ पे करा रहे हैं। आप हमारे साथ जुड़कर तैयारी कर सकते हैं, जिसके लिए आपको सिर्फ हमसे कांटेक्ट करना हो, होगा व्हाट्सएप पे। और फीस बहुत ही कम है फ्रेंड, बहुत ही कम फीस है। यहाँ पे मैं आपको बता ही देती हूँ, मात्र 399 रुपये आपको यहाँ पे पे करने होंगे और आप यहाँ पे जुड़ जाएंगे, ठीक है, और अपनी तैयारी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जुड़ने के लिए बस इतना ही आपको करना होगा, बाकी सारी चीज़ें हम उपलब्ध कराएंगे, आप तैयारी करिए। जून में एग्ज़ाम होगा, 40 क्वेश्चन की बात है, 40 क्वेश्चन हम आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन देंगे, ठीक है। अब अगर आप सिर्फ अपनी बुक्स के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं तो अब मैं आपको बुक्स बताऊंगी, ठीक है। अगर आप कोई ग्रुप ज्वाइन नहीं करना चाहते, किसी से डिस्कशन नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ अपनी बुक्स के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए मैं कुछ बुक्स बता रही हूँ, क्योंकि अगर वो बुक आप नहीं पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, ठीक है। या फिर आप कोई अपना यूट्यूब, कोई यूट्यूबर है जो आपको बता रहा है तो आप वहाँ पे जाइए। हमारा उद्देश्य जो है ना ही व्यूज है, अगर हमें व्यूज लेना होता तो मैं यूट्यूब पे ही बहुत सारी क्लासेस बनाती, है ना। लेकिन हमारा उद्देश्य है कि कम लोगों को यहाँ पे जोड़कर उनको सक्सेस दिलाई जाए, क्योंकि हमारा ये उद्देश्य नहीं है कि बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़ें, ठीक है। हम चाहते हैं कि जो पढ़ने वाले हैं, जो सिलेक्शन लेना चाहते हैं, वो लोग हमारे साथ जुड़ें और तैयारी करें। हम भी जिस तरीके से हार्ड वर्क कर रहे हैं, स्मार्ट वर्क के द्वारा आपको सक्सेस दिलाएं, ठीक है, ये हमारा उद्देश्य है। और हम भी अभी आ, जो है स्टार्टिंग में हैं तो अच्छा वर्क ही करना चाहेंगे, है ना। फिलहाल आपकी मर्जी, आप ज्वाइन करना चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। अब मैं आपको बुक, बुक लिस्ट बता देती हूँ, तो आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। पहला क्या आपको करना है, पहले तो आपको GIC और GDC GK GS के लिए क्या करना है, आपको 6 से एट तक, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं, सिक्स से एट तक। एनसीईआरटी में पढ़ना है कौन सी, आपको साइंस पढ़ना है एनसीईआरटी में, हिस्ट्री पढ़ना है और जियोग्राफी पढ़ना है। सिक्स से एट तक की एनसीईआरटी, ये पहले आपको नोट कर लेना है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यूपीपीएससी का एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम में इस बेसिक से जो क्वेश्चन होंगे वो यहाँ से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको सिक्स से एट तक की एनसीईआरटी पढ़ना है, इससे ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगी नाइन्थ और टेंथ की, यहाँ से ही आप बहुत अच्छा तैयार कर सकते हैं, ठीक है। ये पहली आपकी बुक हुई। उसके बाद में आपको ये जी के जी एस के लिए हो गया। उसके बाद आपको पूर्वावलोकन की जो घटना चक्र आती है, जिसमें आपका साइंस, हिस्ट्री और जियोग्राफी और बाकी बहुत सारे सब्जेक्ट जो हैं आपके संविधान विधान के, तो वो सारे आपको घटना चक्र में मिलेंगे, ठीक है। पहले आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, उसके बाद में आपको घटना चक्र पढ़ना है, ठीक है। अब ये दो हो गई एनसीईआरटी और घटना चक्र। उसके बाद में आपको करंट अफेयर के लिए क्या करना है, करंट अफेयर के लिए तीसरी जो बुक लेनी है वो होगी स्पीडी। स्पीडी लीजिए या फिर प्रतियोगिता दर्पण की जो मंथली आपकी प्रतियोगिता दर्पण की जो मासिक पत्रिका आती है उसे ले सकते हैं। उसमें जो करंट अफेयर दिया होता है वो वहाँ से आप तैयार कर सकते हैं, या फिर वार्षिकी होती है स्पीडी, वो ले सकते हैं। और तैयार कब से कब तक करना है, जैसे जून में एग्जाम है आपका, ठीक है, जून में एग्जाम है तो जून 2020 जून तक का आपको पढ़ना है। उससे पहले अगर आप एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करना चाहते हैं तो आप जनवरी से जा सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पे अपने हमारा जो ग्रुप है वहाँ पे मैं 2020 जनवरी से मैंने जो मेन मेन टॉपिक थे, जैसे आपको पता होना चाहिए कि करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे भी तो वो कहाँ से बनेंगे, सारे थोड़े उठाए जाएंगे, कुछ मेन मेन ऐसे टॉपिक होते हैं जहाँ से करंट अफेयर बनता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जनवरी से मैंने कराया है 2020 से। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो जून से और जून तक का पढ़ें, जून तक का नहीं तो आप मई तक का पढ़ें, ठीक है। जून 2020 से मई 2021 तक का आप करंट अफेयर पढ़ें, ठीक है, मतलब एग्ज़ाम हो उससे एक, एक महीने पहले तक का। तो ये आपको बुक्स पढ़नी है, ठीक है। ये जो बुक लिस्ट है इसको अगर आप फॉलो करते हैं तो क्वेश्चन आपके यहीं से बनेंगे GIC और जीडीसी के लिए। और अगर आपको चाहिए कि आप जो है अब बुक भी आपसे ये थोड़े कहेगी कि पढ़िए, अब आपका मन भी नहीं है। और यहाँ पे मैं छोटे-छोटे जैसे 21 क्वेश्चन दिए तो बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन दिए जिसको आप 10 मिनट में 15 मिनट में रिवीजन भी हो जाएगा। और ऐसे एग्जाम में आप जो है उसके बाद में देखिए, पहले जो है मैं आप, आपको टेस्ट के लिए तीस सेकेंड देती हूँ, उसके बाद में मैं पंद्रह सेकेंड देती हूँ, मतलब रिवीजन के लिए। तो इतना फास्ट और बेहतर मैं यहाँ पे आपको करा रही हूँ, ठीक है। तो ये था आज का क्लास जिसमें मैंने आपको ये बताया है कि GIC और जीडीसी 40 क्वेश्चन और हिंदी साहित्य है तो आप हिंदी साहित्य के लिए हमारी क्लासेस फॉलो कर सकते हैं सब्जेक्ट के लिए। और साथ ही यहाँ पे मैं 40 क्वेश्चन आपके इसमें Hindi grammar, current affair, GK GS, ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपकी जो है क्लियर करवाऊंगी। ये हमारा पूरा हो जाएगा मई तक, ठीक है, मई तक ये पूरा हमें कंप्लीट कर लेना है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमसे व्हाट्सएप पे या फिर हमारा EDUClasses telegram चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको पूरा डिटेल पता चल जाएगा, ठीक है, और आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी बुक लिस्ट मैंने बता दी है। अगर आपको ये पसंद आई तो आप इसको फॉलो करिए, पसंद करने की बात ही नहीं है, ऑथेंटिक चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, यहीं से आपके क्वेश्चन बनेंगे। ना मानेंगे तो जब एग्जाम हो जाए उसके बाद में आप देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा कि आपके जो क्वेश्चन बने हैं वो कहाँ से बने हैं। कर, आपका मैंने बता दिया, फिर से मैं एक बार बता देती हूँ कि एक तो आपका एनसीईआरटी, दूसरा आपका घटना चक्र पूर्णा पूर्वावलोकन का, और तीसरा आपका जो है आ, ये स्पीडी करेंट अफेयर के लिए या फिर प्रतियोगिता दर्पण, ठीक है। इतना ही आपको करना है चालीस क्वेश्चन के लिए, और इसमें भी आपको सिलेक्टेड चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। तो इतना आपको GIC और जीडीसी के लिए कर लेना है। तो फ्रेंड इस क्लास में इतना ही, बाकी हमारी क्लासेस आ रही हैं GIC और जीडीसी के लिए। मैंने सौ क्वेश्चन जो है आपको प्रोवाइड कराए हैं रसायन सॉरी भौतिक भौतिक विज्ञान से और आपका हिस्ट्री से, साइंस से, और बाकी और भी क्लासेस दी हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से। तो सारे ये प्लेलिस्ट में लगी हुई हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस क्लास को यहीं पे एंड करेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको क्लास पसंद आएगी और आप जो है अपने लक्ष्य को अगर हासिल करना चाहते हैं तो आप निरंतर वर्क करेंगे और स्मार्ट वर्क करेंगे, तभी आपको जो है सफलता मिल सकती है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फॉलो करते रहिए इस चैनल को। धन्यवाद।